हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे क्लास फिफ्थ का हिंदी का चैप्टर नंबर वन rakh ki rassi। सो इसके जो न्यू वर्ड्स हैं या फिर जो इसका एक्सप्लेनेशन है वो हम करेंगे आज। सो, ये जो है तिब्बत की एक कहानी है, उसका एक मंत्री है लोनपोगार, उनके बेटा बेटे के बारे में ये कहानी है। उनका बेटा क्या बहुत सीधा साधा है, यानी कि सबकी बातें जो मान लेता है, जिसे लगता है कि सब लोग ठीक है। और लोनपोगार को यही उसकी जो है हमेशा परेशानी रहती है, या हमेशा सिर्फ यही सोचता रहता है कि अगर वो नहीं है तो उसके बेटे का क्या होगा। तो इसी को वो सुधारने के लिए अलग-अलग जो है अपने बेटे को काम देता है कि आपको ये करना है या वो करना है। तो वही सब इस जो है चैप्टर में हमें बताया गया। तो फर्स्ट लोनपोगार है कौन? लोनपोगार तिब्बत के बत्तीसवें राजा सोनग वसेन गानपो के मंत्री थे। तो जो बत्तीसवें राजा है, पहले तो देखो यहाँ पर एक क्वेश्चन आपका ये भी बन सकता है कि सोनग वहाँ के राजा कौन थे? सोनग वसेन गानपो। कौन से राजा थे? बत्तीसवें, यानी कि थर्टी टू। ओके, और वहाँ के मंत्री थे कौन? लोनपोगार। अब वे अपनी चालाकी और हाजिर जवाबी के लिए दूर दूर तक मशहूर थे। अब कौन मशहूर थे इस चीज़ के लिए? लोनपोगार जो अपनी चालाकी और हाजिर जवाबी के लिए मशहूर थे। कोई उनके सामने टिकता नहीं था। चैन से ज़िंदगी चल रही थी, मगर जब से उनका बेटा बड़ा हुआ था उनके लिए चिंता का विषय बना हुआ था। कारण यह था कि वह बहुत भोला था, होशियारी उसे छू कर भी नहीं गई थी। लोनपोगार ने सोचा, मेरा बेटा बहुत सीधा साधा है, मेरे बाद इसका काम कैसे चलेगा। तो मशहूर मीन्स फेमस था एक तरह से वो कि बहुत चालाक है, हाजिर जवाब। हाजिर जवाब जैसे बीरबल के बारे में था, लास्ट फोर्थ क्लास में भी आपने स्टोरी पढ़ी है अकबर बीरबल वाली। तो सेम यहाँ पर भी वो उसी तरह से मीन्स जो जिस तरह का क्वेश्चन पूछता था उसी तरह के उसे जवाब वो दे देते थे। जैसे वो तीन सवाल वाला जो अकबर बीरबल का चैप्टर है उसी की तरह। तो अब वो यही सोचता है कि अगर मेरा मैं नहीं रहा तो मेरे बच्चे का क्या होगा, इसका काम कैसे चलेगा। तो एक दिन लोनपोगार ने अपने बेटे को सौ भेड़े देते हुए कहा, तुम इन्हें शहर लेकर जाओ, मगर इन्हें मारना या बेचना नहीं है, इन्हें वापस लाना और कि कैसे वापस लेकर आना है, सौ जो के बोरों के साथ। अब ये जो जो है, यहाँ पर जो सौ दिया है, सौ क्या है, हंड्रेड। ओके, तो उन्होंने सौ भेड़े दी थी, यानी कि हंड्रेड उन्हें शीप शीप दी थी। और क्या बोला था कि सौ जो के बोरे, बोरे मीन्स जो बड़े बड़े पैकेट्स होते हैं वो एक तरह से इस तरह से वो जिसमें अनाज डालते हैं। अब जो क्या है, एक तरह का अनाज है, जैसे गेहूं होता है, बाजरा है, मकाई है, तो उनसे क्या खाना बनाते, रोटियां बनाते, उसी तरह जो भी क्या एक तरह का अनाज है, तो वहाँ पर वही अनाज यूज़ करते हैं वो। तो जब उन्हें इतनी भेड़ें दी और बोला कि इतने सौ के बोरे आपको, सॉरी जो के बोरे आपको लेकर आने हैं, अगर नहीं आते वरना मैं तुम्हें घर में नहीं घुसने दूंगा। इसके बाद उन्होंने बेटे की बेटे को शहर की तरफ रवाना किया। अब लोनपोगार का बेटा शहर पहुंच गया, मगर इतने बोरे जो खरीदने के लिए उसके पास रुपए ही कहाँ थे। अब उन्होंने सिर्फ उसे भेड़ें दी थी, रुपए नहीं दिए थे। उसका इंतज़ाम उसे खुद ही करना था भेड़ों से कि किस तरह कर सकता है, लेकिन उसे ना तो भेड़ों को मारना है और ना ही उन्हें बेचना है।
वही समस्या पर सोचने विचारने के लिए सड़क किनारे बैठ गया, मगर कोई हल उसकी समझ में नहीं आ रहा था। हल मीन्स उसका कोई सॉल्यूशन उसे नहीं मिल रहा था। वह बहुत दुखी हो गया। तभी एक लड़की उसके सामने आकर खड़ी हुई। क्या बात है, तुम इतने दुखी क्यों हो? लोनपोगार के बेटे ने अपना हाल कह सुनाया। अपना हाल मीन्स जो उसकी सिचुएशन थी उस टाइम पे, वो उसने अपनी सारी की सारी बता दी थी कि इस तरह जो है मेरे पिताजी ने मुझे भेजा और मुझे जो है सौ जो के बोरे साथ में लेकर जाने हैं। तो लड़की बोलती कि इसमें इतना दुखी होने की कोई बात नहीं है, मैं इसका हल निकाल देती हूँ। इतना कहकर लड़की ने भेड़ों के बाल उतारे और उन्हें बाजार में बेच दिया। तो भेड़ों के बाल होते हैं जिनसे ऊन वगैरह बनती है, तो उन्होंने उन बालों को उतारा और बेच दिया। बेचेंगे तो पैसे मिलेंगे और पैसों से वो जो के बोरे ले लेंगे और जो रुपए मिले उनसे जो के सौ बोरे खरीद कर उसे वापस भेज दिया। अब लोनपोगार के बेटे को लगा कि उसके पिता बहुत खुश होंगे, मगर अपनी आप बीती, आप बीती मीन्स जो आपके खुद के ऊपर मतलब बीता है या जो आपने सहा है या जो आपके साथ हुआ, ठीक है, आप बीती एक तरह से जो आपके साथ हुआ वो एज it is आपने किसी को बता दिया, मगर उसकी आप बीती पर उन्होंने ध्यान नहीं दिया। अब लोनपोगार को उन्होंने जाके सब बताया, लेकिन उन्होंने बिल्कुल भी उनकी बात पर ध्यान नहीं दिया। वे उठकर कमरे से बाहर चले गए। दूसरे दिन उन्होंने अपने बेटे को बुलाकर कहा, पिछली बार भेड़ों के बाल उतार कर बेचना मुझे ज़रा भी पसंद नहीं आया। अब तुम्हें दोबारा उन्हीं भेड़ों को लेकर जाओ और उनके साथ जो के सौ बोरे लेकर ही लौटना। अब वो उसके पापा दोबारा आते हैं कि मुझे ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आया कि तुमने ऐसा किया। एक्चुअली वो गुस्सा नहीं थे, वो किस लिए पसंद नहीं आया उन्हें, क्योंकि वो जो है वो लड़की ने उसे सॉल्यूशन बताया था, उसने खुद से नहीं किया था, तो ये चीज़ उन्हें वहाँ पर पसंद नहीं आई थी। और यहाँ पर ये जो ज के नीचे ये जो बिंदी लगी है इसे बोलते हैं नुक्ता। तो इससे इस वर्ड का जो प्रोनाउंसिएशन है वो ज हो जाता है ज की जगह। एक बार फिर नाराज लोनपोगार का बेटा शहर में उसी जगह जा बैठा। वो फिर से गया और वहीं पर बैठ गया क्योंकि उसे लग रहा था कि वो लड़की शायद फिर से उसकी मदद करने के लिए आएगी। न जाने क्यों उसे यकीन था कि वह लड़की उसकी मदद के लिए ज़रूर आएगी, और हुआ भी ऐसा ही। और ऐसा ही हुआ क्यों? क्योंकि वह लड़की फिर से आ गई। उससे उसने अपनी मुश्किल कह सुनाई। अब उसने फिर से बताया कि ऐसे ऐसे हुआ है, अब तो बिना जो के सौ बोरों के मेरे पिता मुझे घर में नहीं घुसने देंगे। तो बोलता है कि अगर अब की बार नहीं लेके गया तो वो मुझे घर में घुसने ही नहीं देंगे। तो लड़की सोचकर बोलती है एक तरीका है, उसने भे, भेड़ों के सींग काट दिए। अब की बार क्या किया उसने सींग काट दिए, पहले बाल उतारे थे। उन्हें बेचकर जो रुपए मिले उनसे सौ जो सौ बोरे जो खरीदे, फिर से वो जो के बोरे खरीदे और उसे दे दिए। बोरे लोनपोगार के बेटे को सौंप कर लड़की ने उसे घर भेज दिया। अब फिर से वही चीज़ हुई, क्योंकि अब की बार भी लड़की नहीं सोचा, उसने कुछ नहीं सोचा, उसने सिर्फ उसे बताया कि मुझे ऐसे ऐसे चाहिए। तो सेम चीज़ होनी थी, लोनपोगार को फिर से ये बात पसंद नहीं आने वाली थी। फिर भी भेड़ों और जो के बोरे पिता के हवाले करते हुए लोनपोगार का बेटा बहुत खुश था। वो तो खुश था, उसे लगा उसे लगा कि आ, मेरे पिताजी ने मुझे जो बोला वो काम मैंने पूरा कर दिया है।
उसने विजयी भाव विजयी भाव यानी कि वो जैसे जीत गया है इस इमोशन के साथ फिर से सारी कहानी कह सुनाई, सारी बात उन्हें बता दी। सुन पर लो, सुनकर लोन को लोनपोगार बोले, उस लड़की से कहो कि हमें नौ हाथ लंबी राख की रस्सी बना कर दें। क्या चाहिए? राख की रस्सी। अब राख क्या है? अगर आप कभी भी मतलब अगर आप कोई चीज़ को टच करते हैं, राख जैसे कुछ चीज़ जल गई, देन आप जैसे ही उसको टच करेंगे तो राख जो आपके हाथ में ही लग जाएगी, लेकिन उसका कुछ बनेगा नहीं, वो आपको उसी पोजीशन में या उसी जो भी चीज़ है वैसे की वैसे नहीं मिल सकती, वो बिल्कुल ही मीन्स एक तरह से मिट्टी में मिल जाती है। उनके बेटे ने लड़की के पास जाकर पिता का संदेश दोहरा दिया। संदेश मीन्स जो मैसेज उन्होंने दिया था दोहराना, मीन्स दोबारा से एज इट इज़ उसने बोल दिया, उसे बता दिया। लड़की ने एक शर्त रखी। लड़की बोली ठीक है, मैं रस्सी बना तो दूंगी, कि मैं बना दूंगी रस्सी, मगर तुम्हारे पिता को वह गले में पहननी होगी। कि मैं बना दूंगी लेकिन उन्हें गले में पहननी है तभी मैं बनाऊंगी, ये शर्त रखी उन्होंने। लोनपोगार ने सोचा ऐसी रस्सी बनाना ही असंभव है। असंभव मीन्स जो काम कभी हो ही नहीं सकता। ओके, असंभव का मतलब है जो काम नहीं हो सकता। तो लोनपोगार ने सोचा कि ऐसी तो रस्सी बनाना ही असंभव है, तो उस शर्त मानने में क्या दिक्कत है, तो इसलिए लड़की की शर्त को मंजूर कर दी, कर दिया या कर ली, यानी कि मान ली। अगले दिन लड़की ने नौ हाथ लंबी रस्सी ली। अब उसने क्या किया, रस्सी ली, उसे पत्थर के सिल यानी कि पत्थर के एक टुकड़े पर रख दिया इस तरह से, या फिर आप कर सकते हो इस तरह से, ठीक है। और फिर क्या किया, जला दिया। अब क्या होता है, अगर आप रस्सी को या किसी भी चीज़ को जलाते हैं और जब तक आप उसे टच नहीं करेंगे तो वैसे के वैसा ही रहता है, वो उसका शेप बिल्कुल भी चेंज नहीं होता। उसका शेप कब चेंज होता है, जब आप उसको टच करते हैं तो उस टाइम पे क्या है, वो राख एकदम से ख़राब हो जाती है। अदरवाइज़ वो एज इट इज़ उसी सिचुएशन में रहती है, यानी कि जो उसकी पोजीशन थी। अगर जैसे अगर हम कागज़ भी जलाते हैं या जैसे इन्होंने रस्सी जलाई थी, तो अगर हम ये जलाते हैं तो ये एज इट इज़ वैसे का वैसा ही रहेगा जब तक हम इसे टच नहीं करते। तो इसलिए उसने क्या किया, पत्थर के एक टुकड़े पर वो रस्सी रखी और फिर उसे क्या किया, जला दिया। अब रस्सी जल गई तो उससे क्या होगा, वो जो राख की रस्सी थी, मतलब राख बची थी और वो रस्सी की ही राख थी, तो रस्सी के आकार की राख बच गई। राख तो बचेगी जलने के बाद, तो एज इट इज़ बच गई जैसे रस्सी रखी हुई थी। इसे वह सिल समेत लोनपोगार के पास ले गई। अब उसने क्या किया, अब उसने रस्सी को या राख को नहीं उठाया, उसने पूरे वो पत्थर के टुकड़े को उठाया, क्योंकि अगर राख को हाथ लगाएंगे तो ख़राब हो जाएगी। तो इसलिए उसने क्या किया, जो पत्थर का टुकड़ा था उसे उठाया और समेत, यानी कि सिल समेत, यानी कि वो पत्थर के टुकड़े समेत साथ में लोनपोगार के पास ले गई। उसे पहनने के लिए कहा, बोला कि अब पहनो इसे। और लोनपोगार रस्सी देखकर चकित, चकित यानी कि हैरान हो गए वो एकदम से। वे जानते थे कि राख की रस्सी को गले में पहनना तो दूर, उसे उठाना भी मुश्किल है। उन्हें पता था कि जैसे ही वो रस्सी को हाथ लगाएंगे वो टूट जाएगी या ख़राब हो जाएगी, हाथ लगाते ही वह टूट जाएगी।
अब लड़की की समझदारी के सामने उनकी अपनी चालाकी धरी रह गई। तो अब लड़की ने तो अपनी समझदारी से सब काम करके दिखा दिया, उसे rakh ki rassi बना के दिखा दी, लेकिन उन्होंने जो चालाकी दिखाई थी अब धरी रह गई। ये जो है एक मुहावरे की तरह धरी रह गई मीन्स कोई काम नहीं आई। तो उनकी चालाकी जो है यहाँ पर कोई भी काम नहीं आई लड़की की समझदारी के सामने। बिना वक्त गवाए लोनपोगार ने अपने बेटे की शादी का प्रस्ताव लड़की के सामने रख दिया। और तभी क्या हुआ, उसने सोचा कि ये लड़की मेरे बेटे के लिए बिल्कुल सही है। उसे ये चीज़ मतलब समझ आ गई थी जैसे वो rakh ki rassi बनाकर लेकर आई, उसने तभी के तभी लड़की के सामने प्रस्ताव रखा, यानी कि एक तरह से इनवाइट किया उसे शादी करने के लिए कि मेरे बच्चे से या मेरे बेटे से शादी कर लो। तो और धूमधाम से फिर क्या किया, उन दोनों की शादी हो गई। तो इसके जो सोल्यूशन है वो हम करेंगे नेक्स्ट में। अब यहाँ पर देखो जैसे गेहूँ है और जो है वो हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर इस क्वेश्चन में क्या है, गेहूँ और जो अनाज है दो तरह के, ठीक है। अब गेहूँ और जो अलग अलग किस्म के अनाज हैं, ये दोनों ही क्या है, व्यक्तिवाचक संज्ञा। अब देखो व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक तीन संज्ञा होती है, लेकिन यहाँ पर हमें करना है सिर्फ व्यक्ति और जातिवाचक। अब ये क्या होते हैं, व्यक्तिवाचक संज्ञा होती है जहाँ से हमें पता होता है कि वहाँ मैं किसी एक ही इंसान के बारे में या एक ही चीज़ के बारे में बात कर रही हूँ, ठीक है। जैसे कि मैंने बोला दिल्ली, तो मैं कहाँ किसके बारे में बात कर रही हूँ, दिल्ली के। लेकिन अगर मैं बोलूँ शहर, ठीक है, अगर मैंने बोला दिल्ली तो पता है कि मैं दिल्ली के बारे में बात कर रही हूँ। लेकिन अगर मैं बोलूँ शहर, अब मैंने बोला कि मैं दिल्ली में रहती हूँ और दूसरा सेंटेंस मैंने बोला कि मैं शहर में रहती हूँ, तो अब अगर मैं बोल रही हूँ दिल्ली में रहती हूँ तो सबको पता चल गया कि मैं दिल्ली के बारे में ही बात कर रही हूँ, तो ये हो गया व्यक्तिवाचक। और जब मैं बोलती हूँ कि शहर में रहती हूँ तो उन्हें पता है कि शहर में रहते हैं, लेकिन कौन से शहर में रहते हैं ये नहीं पता, तो यहाँ क्या हो जाता है, जातिवाचक, क्योंकि अब इसमें कोई भी शहर आ सकता है, ज़रूरी नहीं कि वो दिल्ली ही हो, वो कोई भी शहर वहाँ पर हो सकता है। तो जहाँ पर आपको एक शब्द से बहुत सारी चीज़ों के बारे में पता चले, ठीक है। या मैंने बोला नदी, तो नदी तो कोई भी हो सकती है, तो जैसे घर, किसी का भी घर हो सकता है। तो अगर इस तरह से कोई वर्ड आता है जिससे सब घरों के या सब स्कूलों के बारे में पता चले या कोई भी चीज़ हो सकती है वो, तो उसे बोलते हैं जातिवाचक। और जब सिर्फ एक शब्द से एक ही चीज़ के बारे में पता चले तो वो होता है आपका व्यक्तिवाचक संज्ञा। अब इसमें जो है ज़्यादातर क्वेश्चन ऐसे नहीं है जो मीन्स इम्पोर्टेंट नहीं है। इसकी जो वर्कशीट है वो उसका सोल्यूशन मैं कल करवाऊंगी। सो यहाँ पर जो है तुम्हारे विचार से वो किन किन बातों से परेशान होंगे, तो वो इसी बात से परेशान होंगे कि अगर मैं नहीं होता तो मेरा बेटा जो है अपना काम कैसे चलाएगा। और अगर तुम तिब्बत के मंत्री की जगह होते तो क्या उपाय करते, जैसे कि तिब्बत के मंत्री अपने बेटे को अलग-अलग काम देता है भेड़ों के लिए, अगर तुम होते तो तुम क्या करते, तो तुम शायद उसे प्यार से समझाते या जो भी है अलग आइडियाज़ उसके लिए लगा सकते थे।
और अब यहाँ पर आपको व्यक्तिवाचक और जातिवाचक संज्ञा बतानी है कौन सी है। जैसे तांबा, खिचड़ी, अब देखो शहर क्या हो गया आपका? जातिवाचक, वेशभूषा जातिवाचक। अब भोजन में तो कोई भी भोजन आ सकता है। ले जो है एक जगह का नाम है तो ये भी क्या हो गया? व्यक्तिवाचक। ये सब हैं व्यक्तिवाचक और बाकी क्या हो जाएँगे आपके? ये भी व्यक्तिवाचक है। शेरवानी शेरवानी पता है कि शेरवानी पहनते हैं, एक तरह का कपड़ा है। अगर वेशभूषा में शेरवानी आएगा तो वो वेशभूषा हो गई कि उसमें कोई भी कपड़ा आ सकता है, लेकिन शेरवानी है तो एक ही टाइप की होती है, वो अलग अलग नहीं होती हैं। तो ये हैं आपके व्यक्तिवाचक और बाकी हो गए जातिवाचक। अब और कुछ ज़्यादा इसमें क्वेश्चंस हैं नहीं, और बाकी की जो वर्कशीट है, वर्कशीट हम करेंगे कल। अगर इसमें कोई डाउट है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। And that's all for today and please like share and subscribe. Thank you.